हेलो जी, राधे राधे, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बनाए हैं masroom और आपके साथ शेयर करेंगे। यकीन मानिए, इस तरीके से आप masroom ना पहले बनाए होंगे ना खाए होंगे। बनाने में इतना easy है, खाने में उससे ज़्यादा बहुत बहुत ही ज़्यादा tasty है और खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा कि किस तरीके से ये हमारा easy masroom बनेगा। masroom को अच्छे तरीके से रगड़ रगड़ के हम धुल लिए हैं और धोने के बाद इनको चार भाग में काट लेंगे। अगर छोटा है तब भी, बड़ा है तब भी चार भागों में ही हम काट लिए हैं। इन सबको डाल देते हैं एक बाउल में। ये दो बड़ा प्याज लिए हैं। प्याज को हम तेल में डालकर फ्राई कर लिए हैं। फ्राई किया तेल में डालकर कढ़ाई में थोड़ा सा आप अच्छे से लाल होने तक भून लें और उसका हम बना लिए हैं पेस्ट। पानी डालकर पेस्ट बना लेते हैं, उसको हम masroom में डाल देंगे। अभी जार में काफ़ी लगे हुए हैं प्याज के पेस्ट, तो उसमें पानी डालकर थोड़ा सा रख दिए, बाद में काम आएगा। और इसमें एक कप दही डाल दिए हैं। दही डालकर प्याज और दही को अच्छे से masroom में मिक्स कर दिए हैं। तो अच्छे तरीके से masroom इनमें कोट हो गया है। अब चलिए इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो लहसुन अदरक को हम खलबट्टा में अच्छे तरीके से हम कूट लिए हैं, कूट के ही हम डालेंगे। अक्सर हम सब्जी में लहसुन अदरक का पेस्ट इसी तरीके से डालते हैं। तो चलिए ये भी रेडी हो गया है, इसको भी हम चम्मच से डाल देते हैं। इन सबको डालने के बाद हमको डालना है मसाला। जितना मसाला आप डालना चाहते हैं सब आप ले लें। ये तो मसलदानी में है हल्दी और मीट मसाला, तो तीन चम्मच डालेंगे मीट मसाला और एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप जिस हिसाब से खाना चाहें उस हिसाब से मिर्चा डालेंगे। तो यही मसाले हैं। इन सब मसालों को डालने के बाद इसमें हम करेंगे मिक्स। जितना मसाला आप सब्जी में डालना चाहते हैं तो वो मसाला इसी समय, सारे मसाला इसी समय डल जाएंगे, इसीलिए आप आराम से डाल दें। मसाला डालने की वजह से ये ड्राई हो गए हैं, सारा पानी सोख लिया है ये मसाला, तो ये ड्राई ड्राई दिख रहे हैं। तो चलिए जो मिक्सर जार में हम पानी डाल कर रखे थे उसको डाल देते हैं, जैसे मसाले अच्छे तरीके से masroom पर कोट हो जाएंगे और फूल भी जाएंगे। तो चलिए एक साइड इनको रख दिए हैं, इनको ऐसे कोट करके आप पाँच दस मिनट के लिए छोड़ दें। और इधर पैन रख दिए हैं गैस पर, गैस ऑन हो गया है, इसमें हम डाल देंगे ऑयल। आप ऑयल कम या ज़्यादा जिस हिसाब से सब्जी को बनाना चाहें डालें। और इसमें तड़का के लिए डाल देंगे तेज़पत्ता। तेज़पत्ता हम खड़ा नहीं डालते हैं, तोड़ कर डालते हैं। कौन कौन लोग इस तरीके से तोड़ कर तेज़पत्ता को डालते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स इसमें हम खड़े गरम मसाला डाले हैं, जिसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग और जीरा। इन सब का तड़का देने के बाद इसमें हम दो टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। यह कच्चा टमाटर है, इसका पेस्ट बना लिए हैं, इसको डालकर कुछ देर भून लेते हैं।
masroom में गरम मसाला बहुत ही भर भर के पड़ता है। तेल भले ही आप कम डालें, लेकिन गरम मसाला जब ज़्यादा रहता है तभी ये सब्ज़ी tasty लगता है, इसलिए इसमें हम गरम मसाला कुछ ज़्यादा डाले हैं और जिसमें मीट मसाला और गरम मसाला दोनों डाले हैं। तो टमाटर को थोड़ा भूनने के बाद इसमें हम मैरिनेट किए हुए डाल देते हैं masroom को, जो मसालों में कोट करके रखे थे तो उनको भी डाल देते हैं और इनको लगातार चलाते रहते हैं। जब तक इसमें बॉइलिंग ना आने लगे तब तक लगातार चलाएंगे, क्योंकि इसमें डाले हैं दही और दही आँच पर जाने पर फट जाता है, इसीलिए आप इनको लगातार अच्छे तरीके से चलाते हुए भूनें, जिससे दही आपका फटे ना। तो चलिए इनको भी हम कुछ देर अच्छे से भून लिए हैं और काफ़ी गर्म मसाले हो गए हैं और इसमें बॉइलिंग भी आने लगा है। अब फटने का कोई डर नहीं है। अब इनको हमें पकाना है तो आंच धीमा कर देंगे और ढककर इनको अच्छे तरीके से पका लेंगे। इस सब्ज़ी को पकाने में हम बिल्कुल पानी नहीं डाले हैं, इसी दही के साथ यह हमारा masroom का सब्ज़ी अच्छे तरीके से पक जाता है और ग्रेवी भी काफ़ी थिक होता है। दही की वजह से, प्याज और टमाटर के पेस्ट की वजह से ये मसालेदार हमारा बहुत ही tasty masroom बनता है। तो चलिए ढककर हम इनको पका लेते हैं। नमक तो डालना भूल ही गए थे, तो फिर से हम इसमें नमक डाल देते हैं। मसाले आप चाहे जितना ज़्यादा डालें, अगर नमक नहीं है तो tasty बेकार है। और इसी तरीके से ढक ढक कर इनको बीच बीच में चला चला कर हम पका लिए हैं। यह masroom का सब्जी हमारा पककर हो गया है रेडी और ग्रेवी भी हमारा परफेक्ट है। अगर आपको लगे कि बहुत ड्राई हो गया है, ग्रेवी हमारा सूख गया है, तो आप इसमें पानी डालकर पका सकते हैं, क्योंकि लटपटा ग्रेवीदार यह masroom रहेगा तो खाने में मज़ेदार लगेगा। तो इस तरीके से यह सब्जी हमारा बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, इस recipe को आप पसंद किए कि नहीं, अगर किए तो फटाफट चलिए लाइक करिए और कमेंट करके बताइएगा कि ये तरीका अच्छा लगा कि नहीं। इसमें बनाने में बिल्कुल झंझट नहीं है, ना ज़्यादा ताम झाम करना है, ना ज़्यादा टाइम लगाना है। फटाफट सब कुछ मसालों को एक साथ मिलाकर आप रख सकते हैं। और जब सब्जी बनाने का मन हो फटाफट आप कढ़ाई में डालें और पका लें। है ना easy तरीका और खाने में काफ़ी tasty है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करें।